तो नमस्कार, आदाब, सत् श्री अकाल, राम राम, खम्मा घणी दोस्तों, मैं रजनी स्वागत करती हूं आपका हमारे चैनल The Success में। तो दोस्तों आज है जुलाई का लास्ट दिन, 31 जुलाई हो गई ना आज, हाँ 31 जुलाई हो गई। तो आज लास्ट दिन है, महीने की एंडिंग हम कुछ अच्छे के साथ करते हैं और आने वाले महीने को अच्छे से बिताएंगे, पूरा यूटिलाइज़ करेंगे, ये भी अपने आप से प्रॉमिस करते हैं, ठीक है। तो दोस्तों आज का जो हमारा मेन आंसर राइटिंग का जो मुद्दा है वो है मेनका गांधी बनाम भारत संघ मामला 1978। तो जैसे कि मैंने आपसे प्रॉमिस किया था कि हम जो भी इम्पोर्टेंट केस हैं स्पेशल पॉलिटी के, है ना, पॉलिटी में जो भी सुप्रीम कोर्ट द्वारा दिए गए इम्पोर्टेंट केस हैं वो हम उसकी एक सीरीज़ लेके आएंगे। तो वही मैं चला रही हूँ, लेकिन उससे पहले मैंने बीच में आपको दो तीन करंट अफेयर्स के तीन चैप्टर करंट अफेयर्स के आ गए, तीन आंसर राइटिंग, because वो बहुत ज़रूरी थे तो वो आ गए। उससे पहले केशवानंद भारती केस अपन ने पढ़ लिया था और उससे पहले अपन ने पढ़ लिया था कि जो संविधान का मूल ढांचा होता है, आधारभूत ढांचा, उससे रिलेटेड क्या मैटर था, है ना। तो वो सारे आंसर राइटिंग हमने कर लिए थे। अगर आपने आंसर राइटिंग उनका नहीं मतलब अभी तक पढ़ा है, चैनल से नए जुड़े हो तो आप प्ले लिस्ट में जाके चेक कर सकते हो। आंसर राइटिंग के अलग सी प्ले लिस्ट बनाई हुई है, वहाँ पर जाके अब तक हमने जितने भी आंसर राइटिंग करे हैं सारे आप चेक कर सकते हो। इसके अलावा अगर वीडियोस की पीडीएफ चाहिए, मैं बोलना भूल जाती हूँ, मेरे याद नहीं रहता है, वीडियोस की पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम लिंक पे जाके आप आ, देख सकते हो। मैं डेली की पीडीएफ वहाँ पे शेयर करती हूँ, वहाँ भी बहुत सारे लोग जुड़े हुए हैं तो आप लोग भी जुड़ सकते हो और वीडियो की डेली पीडीएफ आप वहाँ से ले सकते हो। और टेलीग्राम चैनल का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, मेरी मेल आईडी का लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। पढ़ाई रिलेटेड कोई ऐसा मुद्दा है जो चैनल पे आपको नहीं समझ में आ रहा है और कोई बहुत ज़रूरी, ज़्यादा ज़रूरी हो तो ही आप मेल करें, नहीं तो <laughs> नहीं करें। सिर्फ नॉर्मल क्वेश्चंस के लिए मेल ना करें, क्योंकि मेल आईडी मैंने इसलिए बनाई है कि बच्चे जो कि स्पेशली किसी मतलब बहुत ज़्यादा ज़रूरत है और उस मुद्दे पे कोई बातचीत करना चाहते हैं उनसे मैं संपर्क में रहूं। लेकिन वहाँ भी इधर उधर के अगर आपको <laughs> मैसेज करने हैं तो नहीं कीजिए, क्योंकि फिर मैं ब्लॉक कर देती हूँ, फिर आप कभी ज़रूरत की बात होगी तभी भी नहीं कर पाएंगे। तो थोड़ा सा ये ध्यान रखें, पढ़ाई के लिए चैनल बना हुआ है तो हमारा ध्यान सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई पे ही होना चाहिए, ठीक है। आज बात करते हैं दोस्तों मेनका गांधी बनाम भारत संघ मामला 1978 में। हमेशा अपन केस का नाम पढ़ते हैं कि अनुच्छेद 21 को और ज़्यादा डिफाइन करता है यह केस, है ना। बहुत बार जब भी अनुच्छेद 21 का नाम आता है तो मेनका गांधी केस का नाम आता है, ठीक है। तो आज हम देख ही लेते हैं आखिर पूरा मुद्दा क्या था और क्यों फिर अनुच्छेद 21 इसमें आया और क्या हुआ था, है ना। तो सारा हम डिटेल में अध्ययन करेंगे। मैंने लिखा है 100 शब्दों में, तो 100 शब्दों में अगर मैंने लिख दिया तो 100 शब्दों में तो हम उत्तर दे ही सकते हैं। आर एस मेंस में तीन तरह के क्वेश्चन आते हैं, एक तो 20 शब्दों में आते हैं, एक 50 शब्दों में आते हैं और एक आता है 100 शब्दों में। 20 शब्दों वाले 2 नंबर के, 50 शब्दों वाले 5 नंबर के, 100 शब्दों वाले दस नंबर के। बीस शब्दों वाले के लिए दो या तीन लाइन आती है, इसके लिए आती है चार या पाँच लाइन, और इनके लिए आती है दस से पंद्रह के बीच में लाइन आती है। किसी में दस भी आ जाती है, किसी में बारह भी, और किसी में पंद्रह तक भी दे देते हैं। वहाँ पे स्पेस छूटा हुआ होता है कॉपी में, उन्हीं के बीच में अपन को लिखना होता है। तो अगर हमारे पास सौ शब्दों जितना मैटर है तो हम पचास वाला भी कवर कर सकते हैं और बीस वाला भी कवर कर सकते हैं। तो मेरी ज़्यादा से ज़्यादा मतलब कोशिश यही रहती है कि मैं आपको डेली का एक सौ शब्दों वाला उत्तर डिस्कस कर दूं, ताकि हमारे पचास और बीस तो फिर उस वाले मैटर से तो कवर हो ही जाएंगे, तो उसके लिए अपन को अलग से प्रैक्टिस करने की ज़रूरत नहीं है। तो आपकी मेंस आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस भी होती रहेगी। अगर आधा घंटा भी आप इस चैनल को दे रहे हो तो आप ये सोचिए कि आप मेंस की तैयारी भी साथ लेके चल रहे हो, है ना। रिटन प्रैक्टिस ही सबसे ज़रूरी है। प्री आप पास भी कर भी लोगे लेकिन आपकी रिटन प्रैक्टिस नहीं है, आप सोच रहे हो कि प्री के बाद में रिटन प्रैक्टिस करेंगे तो वो आप बहुत गलत सोच रहे हो, क्योंकि आगे की सोचने वाले मतलब भविष्य में अच्छी रैंक लाने वाले बच्चे अभी से मेंस आंसर राइटिंग लेके चल रहे हैं, क्योंकि उसके पास में मेंस का सिलेबस हमारा इतना बड़ा है कि वो सिलेबस ही कवर नहीं हो पाता है, राइटिंग तो बहुत दूर की बात है। तो इसलिए अभी से कोशिश करें कि सिलेबस को ज़्यादा से ज़्यादा पहले ही कवर कर लें। जो मतलब प्री के पोर्शन है ना, जो मेंस और प्री में सेम है, उनके तो अभी से नोट्स बनाते रहिए आप, ताकि वो प्री की भी होती रहेगी और मेंस की भी होती रहेगी, है ना। बाकी मेंस की डेट आने के बाद में कर लेना, प्री का रिजल्ट आने के बाद में कर लेना, ठीक है। तो अब हम शुरू करते हैं कि देखो हुआ क्यों था मेनका गांधी मामला, आखिर था क्या, तो सबसे पहले वो देख लेते हैं। हुआ यूँ था कि जब भारत में जनता पार्टी की सरकार आई थी, पहली बार कांग्रेस पार्टी को हटा के जब जनता पार्टी की सरकार आई थी, तो दोस्तों जनता पार्टी में अपन को नेता वेता की पर्सनल बातें तो अपन को ज़्यादा नहीं लेनी है, लेकिन जनता और जनता पार्टी और कांग्रेस पार्टी की तनातनी थोड़ी सी चलती रहती थी। तो एक एक मैगज़ीन हुआ करती थी मेनका गांधी की, एक सूर्या पब्लिकेशंस ऐसे कुछ करके एक मैगज़ीन हुआ करती थी दोस्तों। उस मैगज़ीन में उन्होंने जनता पार्टी का कोई बड़ा नेता था, उनके बेटे की या नेते नेता की कुछ मतलब स्टनिंग पिक्चर्स वहाँ पे छापी थी। तो उस पिक्चर्स को लेके जनता पार्टी खासी नाराज़ थी किससे, मेनका गांधी, मतलब उस पब्लिकेशन से, उस उससे, और वो था मेनका गांधी का पेपर, ठीक है। तो वहाँ पे काफ़ी नाराज़ थी, तो थोड़ी सी तनातनी दोनों पार्टियों में चलती ही रहती है, अपन को पता ही है। तो उसी संबंध में दोस्तों कहा जाता है कि ये जो जनता पार्टी की सरकार है, मेनका गांधी विदेश जा रही थी तो उनका विदेश का पासपोर्ट जब्त कर लिया गया और उन्हें विदेश जाने पर रोक लगा दी गई। तो अपन को इतना मुद्दा नहीं लिखना है, अपन को इतना ही लिखना है कि जब जनता पार्टी की सरकार थी तो मेनका गांधी के विदेश जाने पर उनका पासपोर्ट जब्त करके उनके विदेश जाने पर पाबंदी लगा दी गई, ठीक है। तो दोस्तों अब विदेश जाने पर पाबंदी लगा दी गई तो इसके खिलाफ जो है मेनका गांधी पहुंची सुप्रीम कोर्ट में, और सुप्रीम कोर्ट ने दोस्तों इस मतलब मुद्दे पर ऐतिहासिक फैसला दिया और ऐतिहासिक फैसले को हम वह ऐतिहासिक फैसला आज तक याद करते हैं और वही ऐतिहासिक फैसला फैसला हमारे आर्टिकल 21 को बढ़ावा देता है और उसके बाद से आर्टिकल 21 में लगातार विस्तार ही हुआ है। तो क्या फैसला दिया था और क्या, सबसे पहले तो हम यहाँ पे ये देखेंगे कि जो मेनका गांधी है उन्होंने क्या मुद्दे रखे थे, है ना, कि भाई उनका पासपोर्ट जब्त कर लिया गया तो उन्होंने क्या क्या बोला था और फिर सुप्रीम कोर्ट ने उनके जो मुद्दे रखे गए थे उन पे क्या क्या निर्णय दिया था। तो सबसे पहले हमें जानना जरूरी है कि मेनका गांधी की ओर से क्या क्या मुद्दे रखे गए थे। तो सबसे पहले मेनका गांधी ने बोला था कि राइट टू ट्रैवल मेरे अनुच्छेद 21 के, उन्होंने कहा था, देखो ये सीधी सी बात है कि मेनका गांधी ने ये कहा था कि आपने मेरे पासपोर्ट का जब पासपोर्ट जब्त कर लिया, मतलब मेरे विदेश जाने पर या फिर मेरी यात्रा के अधिकार पर आपने प्रतिबंध लगा दिया, आपके इस एक प्रतिबंध से मेरे कई सारे मौलिक अधिकारों का हनन हो रहा है और मौलिक अधिकारों का हनन करने के बदले ही मैं सीधे सुप्रीम कोर्ट में पहुंची हूँ और जो कि एक अपराध है मौलिक अधिकारों का हनन करना। तो उन्होंने इस तरह से प्रस्तुत किया कि भाई एक सिर्फ एक अधिकार विदेश जाने, राइट टू ट्रेवल मतलब यात्रा करने का अधिकार, यात्रा करने के अधिकार पे प्रतिबंध लगाने से क्या क्या मतलब कौन कौन से मौलिक अधिकारों का हनन हो रहा है। तो वो उन्होंने बताया कि सबसे पहले तो सबसे पहले तो राइट टू ट्रैवल मेरे अनुच्छेद 21 के अधिकार में आता है। ये कहा कि अनुच्छेद 21 क्या कहता है दोस्तों, अनुच्छेद 21 है जीवन जीने का अधिकार, ठीक है, जीवन जीने का अधिकार। तो जीवन जीने का अधिकार यही नहीं कहता कि आपको हम मतलब बेड़ियों में जकड़े रहे और आप जीवन जीते रहो, भाई हम तो जीवन तो जी, मतलब दे ही रहे हैं ना, आपको मार थोड़ी रहे हैं, आप जीवन जीते रहो। नहीं जी, जीवन जीने के अधिकार में हमें एक अच्छा जीवन जीने का अधिकार दिया गया है और एक अच्छे जीवन के अधिकार का मतलब है कि हम स्वतंत्र रूप से वो कार्य कर सकें जो हम करना चाहें, बशर्ते कि हमारे द्वारा किए गए कार्यों से किसी अन्य को नुकसान नहीं हो। बस यही सीधी सी बात है। ऐसे तो है नहीं कि हमारा गन चलाने का मन किया हमने गन गन चला दी क्योंकि हमें तो राइट टू लाइफ है। तो राइट टू लाइफ हमें है, लेकिन हमें किसी और की राइट टू लाइफ का हनन भी नहीं करना। मतलब एक अच्छा जीवन जीने का अधिकार आता है अनुच्छेद 21 में, है ना। एक अच्छा जीवन में अगर हम अफोर्ड करते हैं तो हमें राइट टू ट्रैवल का भी अधिकार आता है। हम अपने देश में, हम विदेश में अगर हमारे पास कैपेसिटी है तो हम कहीं भी जा सकते हैं, हमने कोई अपराध नहीं किया। तो जब तक हम कोई क्रिमिनल नहीं है, हम पे कोर्ट की तरफ से कोई पाबंदी नहीं है, तो भाई मेरा मतलब कि मेरे विदेश जाने के अधिकार को रोक, विदेश जाने को रोकना मेरे अनुच्छेद 21 के अधिकार का हनन हो रहा है। मतलब जीवन जीने का अधिकार जो है उसका हनन कर रहा है राइट टू ट्रैवल। मतलब अनुच्छेद 21 भी अनुच्छेद सॉरी राइट टू ट्रैवल मतलब यात्रा करने का अधिकार भी अनुच्छेद 21 के अधिकार के अंतर्गत ही आता है। और आप अगर राइट टू ट्रैवल पे पाबंदी लगा रहे हो, इसका मतलब है कि आप अनुच्छेद 21 को कहीं ना कहीं प्रतिबंधित कर रहे हो। पहला रीज़न तो उन्होंने ये दिया। दूसरा उन्होंने यह कहा कि विदेश जाने से रोकना मेरे मौलिक अधिकार चौदह।
अधिकार 19 और अधिकार 21 का हनन है। उन्होंने एक मतलब उन्होंने कहा कि विदेश जाने से रोकना ना सिर्फ मतलब विदेश जाने से रोकना ना सिर्फ विदेश जाने से रोकने का ही बात है, यह मेरे तीन तीन मौलिक अधिकारों को रोक रहा है। वो कौन कौन सा? अनुच्छेद 14 को, अनुच्छेद 19 को, अनुच्छेद 21 को। अनुच्छेद 14 में है दोस्तों समानता का अधिकार। समानता का अधिकार कहता है कि हमारे देश के, हमारे संविधान, हमारा संविधान हमारे देश के हर एक नागरिक को समानता का अधिकार देता है, ठीक है। तो मेनका गांधी जी ने कहा कि अगर समानता का अधिकार देता है तो मैं भी मेरे ही देश के नागरिक हूँ, मेरा समानता का अधिकार का हनन हो रहा है या नहीं हो रहा कि बिना किसी अपराध के मेरे जो है पासपोर्ट को जब्त कर लिया गया, तो इससे मेरा राइट टू मतलब इक्वलिटी जो है अनुच्छेद 14 जो है उसका हनन हो रहा है, पहला। दूसरा उन्होंने कहा उन्नीस, उन्नीस में क्या है दोस्तों, 19 में स्वतंत्रता का अधिकार है और 19 में ही भ्रमण का अधिकार भी है, है ना। तो 19 के अकॉर्डिंग उन्होंने कहा कि आप मेरे स्वतंत्रता के अधिकार का हनन कर रहे हो कि मैं अपनी इच्छा के अनुसार कहीं पे भ्रमण नहीं कर सकती, और 19 में ही हमें भ्रमण का अधिकार भी दिया गया है, तो आप भ्रमण के अधिकार का भी हनन कर रहे हो, तो अनुच्छेद 19 का भी हनन है अगर आप राइट टू ट्रेवल मेरा रोक रहे हो तो, है ना। और तीसरा 21 बता ही दिया कि अगर आप मुझे मेरी इच्छा के अकॉर्डिंग काम नहीं करने दे रहे तो ये एक मैं अच्छा जीवन नहीं जी रही हूँ, तो मेरे जीवन जीने के अधिकार पे भी पाबंदी है, है ना। तो तीन तीन मौलिक अधिकारों का हनन उन्होंने बता दिया कि अनुच्छेद 21 का हनन हो रहा है तो 14 का भी हनन हो रहा है, 19 का भी हनन हो रहा है, है ना। तो राइट टू ट्रेवल सिर्फ एक मात्र 21 का ही हनन नहीं कर रहा है, ये मेरे तीन तीन मौलिक अधिकारों का हनन कर रहा है। और किसी भी संविधान मतलब किसी भी सरकार को यह हक नहीं है कि मेरे मौलिक अधिकार मुझसे छीने। इसके अलावा दोस्तों उन्होंने क्वेश्चन चिन्ह, प्रश्न चिन्ह उठाया इस पे, पासपोर्ट एक्ट जो था उस टाइम का 1967, उसकी धारा थी दस तीन सी, है ना। उस पे ये लिखा गया था कि भाई सरकार जब चाहे किसी का भी पासपोर्ट जब्त कर सकती है। तो उन्होंने ये भी कहा कि भाई सरकार को ऐसा कोई हक नहीं होना चाहिए, ऐसे तो सरकार जब चाहे किसी का भी पासपोर्ट रोक सकती है, तो यह भी नागरिकों के मौलिक अधिकारों का हनन है। तो इस जो पासपोर्ट एक्ट 1961 है उसकी जो धारा है तीन की, धारा तीन की सी जो है उस पर भी उन्होंने आपत्ति उठाई कि यह भी मौलिक अधिकारों का हनन करता है, यह एक्ट की यह वाली धारा, ये भी उन्होंने गलत बताई। इसके अलावा दोस्तों स्वाभाविक न्याय की प्रक्रिया का भी अपमान बताया कि भाई मैंने कुछ गलत काम ही नहीं किया, ना मैं अपराधी हूँ ना मैं देशद्रोही हूँ, तो फिर मुझे मतलब कि मेरे पे पाबंदी क्यों लगाई गई। यह तो स्वाभाविक न्याय जो नेचुरल जस्टिस, नेचुरल जस्टिस की जो प्रक्रिया है उसका अपमान हो गया ना, तो यह नेचुरल जस्टिस नहीं हो रहा है इंडिया में। इस चीज़ पर भी उन्होंने प्रश्न चिन्ह लगाया कि क्या यह नेचुरल जस्टिस है कि एक सीधे साधे नागरिक पे कि राइट टू ट्रेवल को आप हनन कर रहे हो बिना किसी रीज़न के, कोई पर्सनल रीज़न के, है ना। तो ये सारी चीज़ें उन्होंने बताई। एक मुद्दा उन्होंने और उठाया था दोस्तों कि क्या भारत में न्याय द्वारा कानून की स्थापित प्रक्रिया ही चलेगी या कानून की देय प्रक्रिया चलेगी। हमारे संविधान में दो तरह के शब्द आते हैं, कानून की स्थापित प्रक्रिया और कानून द्वारा देय प्रक्रिया, ठीक है, देय प्रक्रिया। तो हमारे यहाँ पे ज़्यादातर स्थापित प्रक्रियाएं चलती थी उस टाइम से पहले, तो ये और एक पांच प्रश्न इस केस में उठे थे। तो ये प्रश्न भी था कि कानून द्वारा स्थापित प्रक्रिया ही भारत में चलती रहेगी या फिर कानून की देय प्रक्रिया भी मान्य है, है ना। तो ये चार पांच प्रश्न उठे थे। तो अब दोस्तों इन प्रश्नों पर एकदम वाजिब प्रश्न है। अब इन पांचों छठों प्रश्नों पर सरकार ने क्या जवाब दिया, मीन सुप्रीम कोर्ट ने क्या जवाब दिया, सरकार ने सुप्रीम कोर्ट ने क्या जवाब दिया। जो सुप्रीम कोर्ट ने निर्णय दिया वो ऐतिहासिक निर्णय बनकर उभरा। तो वह क्या निर्णय दिया, दो जो दो तो दोस्तों जो सबसे पहला मुद्दा था कि मेरे को रोकना, राइट टू ट्रैवल को रोकना अनुच्छेद 21 का हनन है, यह तो मुद्दा पहले ही 1967 या 60, हाँ 67 का ही एक केस है, 67 का ही एक केस था, सतवंत सिंह साहनी बनाम असिस्टेंट पासपोर्ट ऑफिसर 1967। उसमें पहले ही सुप्रीम कोर्ट ने क्लियर कर दिया था कि राइट टू ट्रैवल का अधिकार भी अनुच्छेद 21 के अंतर्गत ही आता है। तो सबसे पहले तो अनुच्छेद 21 का अधिकार जो हमारा मौलिक अधिकार है उसके अकॉर्डिंग राइट टू ट्रैवल भी आता है कि अगर हम एक अच्छा जीवन जीना चाहते हैं तो हमें अपनी इच्छा के अनुसार काम करने का अधिकार है। तो राइट टू ट्रैवल, हमें किसी भी देश में जाकर घूमने का, रहने का, है ना, किसी भी चीज़ को देखने का अधिकार है ना, तो राइट टू ट्रैवल हमारे अनुच्छेद 21 में ही आता है। तो अगर सरकार हमें ट्रैवल करने से रोक रही है तो ऑब्वियसली हमारे अनुच्छेद 21 का हनन हो रहा है। तो यह तो पहले ही स्पष्ट हो चुका था 1967 में। इस केस का नाम भी आप याद रख सकते हो, सतवंत सिंह साहनी बनाम असिस्टेंट पासपोर्ट ऑफिसर। तो इसके अकॉर्डिंग यह तो सिद्ध हो गया कि भाई 1967 का जो ये केस आया था सतवंत सिंह साहनी का, उसमें पहले ही कह दिया गया था कि राइट टू ट्रैवल हमारे जो अनुच्छेद 21 है जीवन जीने का अधिकार, उसी के अंतर्गत आता है। तो हम किसी को भी बिना रीज़न के राइट टू ट्रैवल को नहीं रोक सकते हैं ना। तो यह तो पहले ही सिद्ध हो गया। तो जब जो मेनका गांधी जी ने कहा था कि भाई राइट टू ट्रैवल मेरे अनुच्छेद 21 के अंतर्गत आता है, तो ये गलत है, है ना, मेरा मतलब राइट टू ट्रैवल को रोकना मेरे मौलिक अधिकारों का हनन हो रहा है। तो यह बात सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि बिल्कुल सही बात है कि अगर इनको राइट टू ट्रैवल को हम मतलब छेड़छाड़ कर रहे हैं तो मतलब यही है सीधा सा कि हम अनुच्छेद 21 से छेड़छाड़ कर रहे हैं, है ना। तो ये बात उनके एक्सेप्ट करी गई। दूसरी बात सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि अनुच्छेद 21, मतलब उन्होंने जो बोला था ना कि अनुच्छेद 21 का हनन होने के साथ ही 14 और 19 का भी हनन हो रहा है, तो इस बात को भी सुप्रीम कोर्ट ने बिल्कुल सही बोला और कहा कि बिल्कुल अनुच्छेद 21 के भंग होने से अनुच्छेद 14 और अनुच्छेद 19 भी भंग होते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने साफ-साफ शब्दों में कहा कि ये जो तीनों मौलिक अधिकार हैं ये आपस में सह संबंधित हैं और अगर किसी एक व्यक्ति को, मान लो किसी को समानता का अधिकार नहीं देंगे दोस्तों, समानता का अधिकार नहीं देंगे तो ऑब्वियसली स्वतंत्रता का अधिकार भी नहीं मिलेगा, है ना। और स्वतंत्रता का नहीं मिलेगा तो भाई अच्छा जीवन कहाँ से जिएगा फिर वो, है ना। जीवन जीने का अधिकार तो ऑटोमेटिक भंग हो गया ना। तो सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि ये जो तीनों अधिकार हैं, मौलिक अधिकार हैं, ये को रिलेटेड हैं।
क्योंकि एक व्यक्ति को समानता का अधिकार, अभिव्यक्ति का अधिकार, 19 में ही अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का अधिकार है, है ना। तो और भ्रमण का अधिकार भंग होने से व्यक्ति के सम्मानपूर्वक जीवन जीने का अधिकार भी बाधित होता है। अगर हम किसी व्यक्ति को गरिमापूर्ण जीवन देना चाहते हैं, सम्मानपूर्ण जीवन देना चाहते हैं, तो अनुच्छेद 14, अनुच्छेद 19 और अनुच्छेद 21 तीनों अधिकार हमें देने पड़ेंगे। अगर हम अनुच्छेद 21 का हनन कर रहे हैं तो ऑब्वियस सी बात है कि 14 का भी हनन हो रहा है और 19 का भी हनन हो रहा है। 14 में है समानता का अधिकार, हम किसी व्यक्ति को मतलब बाहर जाने से रोक रहे हैं, उसका पासपोर्ट जब्त कर रहे हैं बिना किसी रीजन के, तो उसके समानता के अधिकार का तो हनन हुआ ही। दूसरा 19 का अधिकार, 19 का अधिकार क्या कहता है, स्वतंत्रता पूर्वक भ्रमण करने का, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का, है ना, संघ बनाने की स्वतंत्रता का, वो सारे अधिकार जो इसमें दिए हुए हैं, तो इसमें से इनका कौन सा बाधित हो रहा था, भ्रमण करने का अधिकार और राइट टू फ्रीडम, मतलब वो, वो सॉरी अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, राइट टू एक्सप्रेस का अधिकार भी 19 में दिया हुआ है, तो ये भी इनका भंग हो रहा था क्योंकि इनको लग रहा था कि कहीं मतलब अपनी मतलब इनडायरेक्टली मीनिंग तो वही था ना कि उस जो मैगजीन है उसको बंद किया जाए, है ना। तो दोस्तों ये दोनों अधिकार भी इसी से कोरिलेटेड है अनुच्छेद 21 से, और इस बात को सुप्रीम कोर्ट ने भी स्वीकार किया कि 14 और 19 के भंग होने से अनुच्छेद 21 पर भी डायरेक्ट असर पड़ता है। और जीवन जीने का अधिकार का मतलब सिर्फ जीवन जीना ही नहीं है, गरिमापूर्ण जीवन जीना है। ये सुप्रीम कोर्ट ने इस केस में ही सबसे पहले बोला था, सम्मानपूर्वक जीवन जीना है, गरिमापूर्ण जीवन का अधिकार है, है ना। पहले सिर्फ जीवन जीने का अधिकार ही था, लेकिन फिर बोला गया कि जीवन जीने का अधिकार का मतलब सिर्फ जीवन जीने से ही नहीं है, गरिमापूर्ण जीवन जीने से। और गरिमापूर्ण जीवन का मतलब होता है कि हम मतलब हमें स्वतंत्रता भी मिले, हमें समानता भी मिले, हमें इक्वल मतलब राइट टू एक्सप्रेस भी मिले, हमें मतलब राइट टू ट्रैवल भी मिले, सब कुछ मिले, तभी हम गरिमापूर्ण जीवन जी पाएंगे। तो यह बात भी सुप्रीम कोर्ट ने एक्सेप्ट करी। हर संसद को इन तीनों अनुच्छेदों को एक साथ लेकर चलना होगा और व्यक्ति तभी व्यक्ति को गरिमापूर्ण जीवन जी पाएगा। तो इस संसद ने यह स्पष्ट शब्दों में बोल दिया कि हमारी जो भी पार्लियामेंट होगी इन तीनों अधिकारों को राइट टू मतलब 14, 19 और 21 तीनों को एक साथ लेकर चलना होगा, तभी हम एक गरिमापूर्ण जीवन जीने की दिशा की ओर मतलब अनुच्छेद 21 की तरफ सही रूप में बढ़ सकेंगे। यह सुप्रीम कोर्ट ने साफ शब्दों में बोल दिया। इसी केस में सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि जब भी कोई कानून संसद बनाएगी तो कानून द्वारा स्थापित प्रक्रिया के अनुसार होने के साथ ही वह कानून द्वारा देय प्रक्रिया का अनुसरण भी करेगा। यह बात भी सुप्रीम कोर्ट ने स्पष्ट शब्दों में, जब अंबेडकर जी ने दोस्तों कानून बनाया था तो दो त, मतलब संविधान बनाया था तो संविधान की व्याख्या कर रहे थे तो दो चीज़ें बोली गई थी। उन्होंने कहा था कि अभी हम अपना रहे हैं कानून द्वारा स्थापित प्रक्रिया, है ना, स्थापित प्रक्रिया मतलब कानून में जो लिखा गया उसी का अनुसरण करेंगे, क्योंकि अभी हम इस मेंटल स्टेज में नहीं पहुंचे हैं कि हम देय प्रक्रिया अपना सके।
लेकिन जब हम मतलब जब हम थोड़े मैच्योर हो जाएंगे, हमारे आज़ाद हुए हमें कई वर्ष हो जाएंगे, तो हम कानून को बहुत अच्छे से समझ भी जाएंगे, अपने देश की दशाओं को भी समझ जाएंगे, तो हम धीरे धीरे कानून द्वारा देय प्रक्रिया की ओर बढ़ेंगे। मतलब कि हम लिखित संविधान से भी कुछ अलग हटके सिचुएशन की मांग के अकॉर्डिंग कोई कानून बनाना है तो वो कानून भी हम बनाएंगे, लेकिन अभी नहीं बनाएंगे। तो शुरू में कानून द्वारा स्थापित प्रक्रिया ही अपनाई गई, लेकिन इस इस केस में सु, आ, सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि कानून द्वारा स्थापित प्रक्रिया के साथ ही अब वक्त आ गया है कि हम कानून के द्वारा देय प्रक्रिया है ना का भी अनुसरण करें और इसके अकॉर्डिंग संसद कानून बनाए। लेकिन संसद को कानून द्वारा स्थापित प्रक्रिया के अकॉर्डिंग अगर मान लो संसद कोई कानून बनाती है, जैसे कि वो पासपोर्ट एक्ट बनाया था जिसमें पासपोर्ट जब्त करने का अधिकार भी दिया गया था, तो सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि अगर संसद ऐसा कोई कानून बनाती है जो कानून द्वारा देय प्रक्रिया का अनुसरण नहीं करेगा, देय प्रक्रिया मतलब वाजिब होना चाहिए, भाई कोई भी कानून ऐसा नहीं है कि संसद ने बना दिया तो मतलब कानून लिख दिया कोई भी कानून तो वह कानून सही हो गया। अगर वह कानून गलत है, नागरिकों के अधिकारों का हनन कर रहा है, तो कानून द्वारा देय प्रक्रिया का अनुसरण करते हुए सुप्रीम कोर्ट को यह अधिकार होगा कि उस कानून को रद्द भी कर सकता है, है ना। तो ये सारी चीज़ें इस केस में बोली गई। तो आप समझ गए होंगे कि इस केस के द्वारा जो हमारा जीवन जीने का अधिकार है उसे कितना आगे बढ़ाया गया और कितने सॉलिड तरीके से इस केस के द्वारा उसे रखा गया। और दोस्तों इस केस के पश्चात आगे जितने भी केस आए हैं हमारे राइट टू लाइफ से रिलेटेड, उसमें दोस्तों सुप्रीम कोर्ट ने इस जो हमारे जो जीवन जीने का अधिकार है उसकी व्याख्या का और ज़्यादा विस्तार किया है। कभी हमें प्रेस की स्वतंत्रता प्रदान करी है, तो कभी हमें स्वच्छ वातावरण की स्वतंत्रता प्रदान करी है, तो कभी हमें स्वच्छ पानी की स्वतंत्रता, स्वच्छ पानी को भी जीवन जीने के अधिकार के अंतर्गत रखा है, है ना। नेट के फ्रीडम, नेट यूज़ करने का, डेटा यूज़ करने का फ्रीडम भी हमें इसी अधिकार के अनुच्छेद 21 के अंतर्गत ही रखा है। तो धीरे धीरे बहुत सारे अधिकार अनुच्छेद 21 के अंतर्गत रखे गए और जीवन जीने को गरिमापूर्ण जीवन जीने की तरफ बढ़ाने के लिए सुप्रीम कोर्ट लगातार अग्रसर है, हमारा देश लगातार इसी चीज़ में अग्रसर है और इस मतलब जीवन जीने के अधिकार का लगातार हमारे सुप्रीम कोर्ट के द्वारा विस्तार भी किया जा रहा है। तो अच्छे शब्दों में प्रश्न का उत्तर सम, समापन हम इस तरह से करेंगे कि इस प्रकार सात सदस्यीय खंडपीठ द्वारा इस दिए गए इस फैसले से अनुच्छेद 21 में निहित व्यक्तिगत स्वतंत्रता के अधिकार को दोहराया गया, जिससे यह मौलिक अधिकारों संबंधी मामलों में मिसाल बन गया। ठीक है, तो इस तरह से हम उत्तर को स्पष्ट करेंगे। तो उम्मीद है दोस्तों कि आपको बहुत कुछ समझ में भी आया होगा। मैंने अपनी तरफ से फुल कोशिश करी है आपको हर एक मुद्दा समझाने की, क्योंकि बहुत बार इस ऐसे क्वेश्चंस में थोड़ा कन्फ्यूजन रहता है। तो I hope आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा कि मेनका गांधी मामला उठा क्यों था, फिर मेनका गांधी ने अपनी तरफ से क्या प्रश्न चिन्ह रखे थे, क्यों, और फिर क्यों क्या सुप्रीम कोर्ट ने इस चीज़ों में उनके प्रश्नों पर निर्णय दिए थे और क्यों यह फैसला एक ऐतिहासिक फैसला बन गया। तो आई होप कि दोस्तों सारे जो कन्फ्यूज़न है वो क्लियर हो गए होंगे। फिर भी अगर कुछ कन्फ्यूज़न लग रहा है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं उनका जवाब देने की कोशिश करूँगी। अगर वीडियोस में आप कुछ इम्प्रूवमेंट चाहते हैं तो भी आपके जो सजेशंस है वो सर आँखों पर। और वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, अपने दोस्तों से शेयर कर सकते हैं ताकि चैनल थोड़ा आगे बढ़े। बाकी वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच।